This is Shivam Info Media and Open Broadcasting Services, a venture of Shivam Group, and you're watching Local TV, the news of your Dostep. प्रिशी विभाग की ताबर तोड चेकिंग, काजि पेत अजनी पैसेंजर होगी फिर से शुरूर। वीडियो में दिख रहा ये दृश्य वांकिरी का है, जो की आपको नाली के रूप में दिख रहा है, लेकिन ये सड़क का दृश्य है, जो की काजस नगर से वांकिरी को जोडती है, जहांपर एक नाली में तेज पानी बहरा है. वैसे तो इस सड़क को प्रशासन ने बन कर दिया है लेकिन फिर भी कुछ लोग इस सड़क पर आवा जाही करने की कोशिश करते है ये वेक्ति भी उन्हीं में से एक है जो की इतने तेज बहते नाले के पानी में अपने बाइक के साथ इस सड़क को पार करने की कोशिश कर रहा था लेकिन अच्छानक से ये वेक्ति और उसकी बाइक पानी के तेज बहाओ के साथ नाले में बहने लगे थे वहाँ पर माजूद कुछ स्थानिय लोगों ने बाइक समेथ इस वेक्ति को बहने से बचा लिया दर्शकों से विंती है कि कोई भी इस मार्ग के जरिये कागस नगर से वांकिरी तक ना जाए तिलंगाना के माली समाज ने एक नया आंदोलन शुरू कर दिया है उनकी मांग है कि उन्हें स्थी काटेगरी के तहट आरक्षन मिलना चाहिए इसी क्रम में कलकागस नगर के माली समाज के लोगों ने स्थी आरक्षन से संबंधित एक विंती पत्र जिला अधिकारी कलेक्टर श्री राहूल राज जी के द्वारा राजधानी हैदराबाद के स्थी आयो को भिजवा दिया कल दहे गाउं पुलिस ने एक संसनी खेस खबर का खुलासा किया पुलिस ने बताया कि मंडल के कोंचु वेली ग्राम की निवासी 48 वर्षे किश्टका निकाडे ने आत्महत्या की स्थानी लोगों ने बताया कि कुछ समय पहले अकेली पन की कारण किश्टका को शराब पीने की बुरी लत लग गई थी क्योंकि कुछ वर्षों पहले उनके पती की मौत हो गई थी और कुछ महिनों पहले ही उनका एक लड़का भी गुजर गया था जिसके बाद किश्टका अपने घर पर अकेली पन से जूच रही थी और ऐसे में उन्हें शराब की बुरी लत लग गई इसी बुरी लत के कारण उनकी तव्यत खराब रहने लगी थी स्थानी लोगों ने उनका शराब पीना बंद करवा दिया था शराब ना मिलने के कारण मानसिक तनाव से जूचती हुई किश्टका ने कलफासी लगा कर जान दे दी खबरों को सिलसिला आगे बढ़ाएंगे उसके पहले दर्शकों आपसे विंती है कि अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिए कागस नगर के क्रिशी विभाग के अधिकारी श्री मनोहा जी आज कल कागस नगर में ताबर तोड चेकिंग अभियान चला रहे है उनके द्वारा शहर में मौजूद सभी फर्टिलाइजर्स की दुकानों की गहनता से जाज ही जा रही है दुकानों में मौजूद स्टॉक, लाइसेंस और बहिखातों का रिकॉर्स ध्यान पूर्वक चेकिंग की जा रही है यदि किसी भी प्रकार की गरबरी पाई जा रही है तो भारी जुर्माने के साथ सामान भी जब्त कर लिया जा रहा है कल दक्षिन मधिर रेलवे के अधिकारियों ने यात्रियों के लिए एक खुश खबरी जारी की है उन्होंने ये घोशना करती हुए बताया कि एक अगत से काजी पेर से अजनी तक चलने वाली पैसेंजर गारी को फिर से शुरू किया जाएगा इस पैसेंजर गारी द्वारा काफी लोग दैनिक यात्रा करते थे ये गारी नागपूर के अजनी रेलवे स्टेशन से रात आठ बजे निकलती थी जिससे कि कई लोग रात को अपना काम करके नागपूर से सेवा ग्राम की और यात्रा करते थे आगे चल कर ये गारी सुभा साधे तीन बजे कागस नगर पहुचती थी और उसके बाद आगे चल कर कई यातरी सुभा सुभा इसी ट्रेन से वरंगल से काजी पेश ट्रेल विस्टेशन से दैनिक यात्रा करते थे ठीक यही समय काजीपेश से अजनी वाली ट्रेन का भी हुआ करता था लेकिन कोरोना काल के चलते इस ट्रेन को बन कर दिया गया था इस रूट की लाइफ लाइन माने जाने वाली इस ट्रेन को फिर से चलाने की मांग काफी जोर पकर रही थी इसलिए यात्रियों की सुविदा को ध्यान में रखते हुए इस्ट्रेंग को फिर से शुरू किया जा रहा है आज की कागर्ज नगर की खबरे यहीं तर वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजे मिलेंगे आज शाम की खबरों के साथ तब तक के लिए नमस्कार